तो पहले तो आप लोगों का RSD CONCEPT में स्वागत है। थैंक यू। एक बात तो आप लोग सबको पता है कि किसी खास उद्देश्य से आप इस सेमिनार क्लास में आए हैं, और वो उद्देश्य आपका है कि आखिर BPSC में बदला क्या है, और जो बदला है उससे हमें उत्साहित होने की ज़रूरत है कि विचलित होने की ज़रूरत है। ये पता करना भी ज़रूरी है कि आप विचलित हैं या उत्साहित। दो ही कंडीशन हुए होंगे बदलाव के बाद, या तो आप उत्साहित हुए होंगे या फिर आप विचलित हुए होंगे। और कोई तीसरा विकल्प है क्या? और कोई तीसरा विकल्प है? और कोई तीसरा विकल्प तो नहीं है। तो बात हम उत्साह और आपके विचलन पे करेंगे, उससे पहले देखते हैं नोटिफिकेशन में था क्या, है ना, और उसके बाद समझेंगे कि क्या बदला है, और फिर आपसे भी पूछ लेंगे, ठीक है। तो नोटिफिकेशन तो आप सभी के पास था ही, और आप लोगों ने तो फिर व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर भी किया था। आज तारीख कितना है? 27 तारीख। ये ये है लगता है। और टिंकू को बुलाइए तो।
हमको तो बताया कि ऊपर ही है, लेकिन ऊपर तो मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। हाँ हाँ, अरे कहाँ बड़ू है? ये वाला है कि ये वाला? ठीक है ठीक है, देखो तो यही है, दिखाई दे रहा है आप लोगों को? चलिए, सबके सामने यही नोटिफिकेशन था नहीं? और इस नोटिफिकेशन में सबसे महत्वपूर्ण बात ये दो नंबर में है, जो आपके मेंस की टोटली संरचना है। तो पहले तो हम इसको यहाँ देख लेते हैं कि यहाँ किया क्या है इसमें। तो कोड वन आपका सामान्य हिंदी का है, जो सौ नंबर पहले से होता था, जो वैसे ही मेंस में रह जाएगा, ठीक है। जो समान अध्ययन पेपर वन है, जो तीन सौ नंबर का होता था, तीन घंटे का होता है, ये वैसे ही होगा। समान अध्ययन पत्र टू तीन सौ अंकों का होता था, तीन घंटे में लिखना होता था, ये वैसे ही रहेगा। और एक पेपर जो अलग से जोड़ा वो निबंध को जोड़ा, ये आपका बहुत बड़ा चेंज है BPSC के अंदर, ठीक है। और इस चेंज को हम समझते हैं कि पूरे बिहारी जो स्टूडेंट्स हैं या BPSC के जो भी तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं, इसको welcome करना चाहिए दोनों हाथों से, क्योंकि आप पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी करना चाह करना चाहते हैं तो इतना ख्याल आपके अंदर होना चाहिए कि 1500 वर्ड्स में आंसर दे सके आप, ठीक है। एक जमाना था कि एसएससी भी एग्जाम लेती थी 2009 से पहले, तो उसमें भी प्रश्न आते थे तो लिखना पड़ता था, ठीक है। अगर साइना नेहवाल से क्वेश्चन पूछ दिया तो साइना नेहवाल को ब्रॉन्ज पदक मिला ओलंपिक में, तो वो विकल्प में नहीं रहता था। साइना नेहवाल प्रश्न पूछा गया आपसे, ठीक है। अब आपसे वो आंसर लिखना है कि साइना नेहवाल भाई बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, उनको हाल ही में है ना फलना ओलंपिक में ब्रॉन्ज पदक मिला। चार लाइन लिखना पड़ता था सर, बाद में चीजें ऑब्जेक्टिव पैटर्न की हो गई। तो अगर आपकी आदत प्रैक्टिस लिखने की है तो हम समझते हैं कि ये कोई दिक्कत नहीं करने वाला किसी विद्यार्थी को। लेकिन अगर आदत आपकी रटने की है तो या तो सुधर जाइए या फिर BPSC की तैयारी बंद कर दीजिए, ठीक है। यही बात होगी ना, बात थोड़ा डायरेक्ट कहते हैं, लग सकती है, ठीक है। डायरेक्ट बात थोड़ा धक्का थोड़ा ज़्यादा देता है, लेकिन अब आप पंद्रह पंद्रह सौ वर्ड्स लिखेंगे, और याद है आप लोग पार्ट वन में BPSC एग्जाम देने गए होंगे किसी हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी का, तो एक पन्ना लिखने के बाद चार पन्ना कैसे भरे ये टेंशन होता था।
तो आप समझ सकते हैं कि इसकी व्यवहारिकता को ज़रूर समझिए आप। थोड़ा प्रैक्टिकल होके किसी चीज़ को समझने और देखने की क्या है आवश्यकता है। आपको हुंकार नहीं भरना है, गर्दा कर देंगे, इस सब चीज़ से दूर जाइए और धरातल पे आके विषय पे सोचिए और बहुत व्यवहारिक होकर पढ़ाई करने का क्या कीजिए, प्रयास कीजिए। बहुत प्रैक्टिकल, टेबल कुर्सी पे बैठ के कितना दे रहे हैं और कितना यहाँ से थिंकिंग कर रहे हैं, वहीं से रिजल्ट तय होगा, चाहे हम लोग चाहे आप लोग। हमको अपने क्लास के लिए काम करना पड़ता है और आपको अपने रिजल्ट के लिए काम करना पड़ता है। हमारा क्लास के लिए काम आप ही के फ़ायदे के लिए होता है और आपको रिजल्ट के लिए अपने कुर्सी पे बैठ के उन चीज़ों को प्रैक्टिस करना है और उसको प्रैक्टिस करना है और उसको आगे अपने जेहन में आत्मसात करना है। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक उतारना है, है कि नहीं? अब आप जब ये जो चौथा नंबर टॉपिक है, चार से सैंतीस जो आपका कोड की बात है, एक मिनट, डिजिटल चीज़ है थोड़ा बहुत, है ना, आप लोगों को देख के लगता है हैंग कर गया। और जो चौथे नंबर पे गए ना, जो ऑप्शनल पेपर को लेके बदलाव हुआ है, है ना, उसको लेके ज़्यादा हैंग किया लगता है। देखिए जो अभी हुआ उसको लेके कुछ शॉर्टकट तरीका होगा उसको सॉल्व करने का, लेकिन हमको स्विच ऑफ करके ऑन करना पड़ा। ठीक है, उतना चूंकि जानकारी हमको है नहीं। आइए आइए।
तो ये वाला जो तीसरा नंबर आपका है, मैंने जो नेक्स्ट नंबर है, ये कोड है आपके विषय का, ऑप्शनल पेपर का। इसमें जो किया क्या है वैकल्पिक विषय, उसको 100 अंक का कर दिया है, टाइमिंग तीन घंटा ही लिया है और एमसीक्यू कर दिया है वैकल्पिक विषय को, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कर दिया है। एक विकल्प होगा, एक क्वेश्चंस होंगे, चार विकल्प होंगे, उसी में से कोई एक आंसर होगा। वैसे भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में आपके आंख के सामने आंसर होता है, वो अलग बात है कि आप गलत करके चले आते हैं। ठीक है, तो एक क्वेश्चंस है और चार विकल्प हैं। अब यहीं पे सबको डाउट है कि ये करने की क्या जरूरत है, जब हटाया था तो टोटली हटा देता। ठीक है, इस सांप छुछुंदर वाला हाल न खैबे करेंगे, न निगलबे करेंगे, न फेंकबे करेंगे। ठीक है, अटका के छोड़ दिए यहाँ पे आप। ऊपर से क्या कर दिए आप कि तीस प्रतिशत चालीस प्रतिशत का एगो प्रावधान कर दिए कि जनरल है तो चालीस प्रतिशत, यानी सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा तो मतलब चालीस क्वेश्चन सही होना चाहिए अगर एक एक नंबर का है तो। और कह रहे हैं आपकी चालीस क्वेश्चन, जो सौ क्वेश्चन होंगे उसमें एक स्टैंडर्ड होगा। स्टैंडर्ड का मतलब ये होगा कि चालीस क्वेश्चन सही करना भी इतना आसान नहीं होगा, यानी कि विद्यार्थी ऑप्शनल पेपर को अभी भी हल्के में न लें, लेकिन क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, मेरिट में नंबर नहीं जुड़ेगा। इसका हाल कर दिया सामान्य हिंदी की तरफ, ठीक है, उस हिसाब से देखें तो यही परिवर्तन हुआ है। कहाँ हुआ है? मेंस में एक वैकल्पिक विषय में और एक निबंध जोड़ा गया है, बाकी सब वैसे ही है। पीटी में निगेटिव मार्किंग की बात की गई है और आपको भविष्य में उनहत्तरवीं BPSC में संभावित है कि पांचवा विकल्प क्या कर दिया जाए, हटा दिया जाएगा। इन्हीं संभावनाओं पर बात होगी। ठीक है, तो पहले चेंज क्या हुआ है ये यहाँ पे देखने के बाद हम इसकी अपने तरीके से समीक्षा कर लेते हैं। चेंज इन BPSC, जो पहला चेंज है वो वैकल्पिक विषयों को लेकर है।
क्वालिफाइंग नेचर का कर दिया गया है वैकल्पिक विषयों का, और साथ ही साथ उससे भी बड़ी बात है कि ये एमसीक्यू की बात कर दी गई है। दूसरा चेंज है निबंध। तीसरा चेंज है निगेटिव मार्किंग को लेकर, जो 1.4 पेनाल्टी के तौर पे आपके एक क्वेश्चंस के गलत होने पर क्या कर लिया जाएगा, काट लिया जाएगा। और जो चौथा चेंज है वो संभावित है कि भविष्य में, भविष्य के जगह पे आप ज़्यादा बढ़िया होगा, उनहत्तरवीं बीपीएससी से पीटी में विकल्प ई को हटा दिया जाएगा। यही चीज हुआ ना चेंज, एक वैकल्पिक और बाकी जो निबंध में चूंकि आपका जीएस पेपर में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, तो उस विषय पे बात करने का कोई मतलब है नहीं। जो चेंज हुआ है बीपीएससी के अंदर उस विषय पे हम लोग को डिस्कशन या समीक्षा करना है। अब वैकल्पिक विषय को लेकर क्वालिफाइंग नेचर बनाना, पहला डिस्कशन ये पे। दूसरा डिस्कशन निबंध को लेकर 300 नंबर का, जैसे ऑप्शनल पेपर 300 नंबर का होता था वैसे अब निबंध 300 नंबर का, और ये कोई तय नहीं है कि निबंध में कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे, बस निबंध जोड़ दिया गया है। क्या उसका फॉर्मेट रहेगा ये फॉर्मेट तय नहीं है। हम फॉर्मेट पे भी बात करेंगे और उस हिसाब से करेंगे जो हिसाब किताब यूपीएससी का है, क्योंकि बीपीएससी का हिसाब किताब किसको पता है यहाँ पे, बस इतना पता है कि निबंध जोड़ा गया है और अध्यक्ष के हिसाब से, ठीक है, एक से अधिक प्रश्न हो सकते हैं लिखने के लिए। इस अब एक में एक से अधिक दो भी होता है, यूपीएससी में दो लिखना है। बीपीएससी थोड़ा अलग टाइप के लोग हैं तो ये हो सकता है नया ये भी कर सकते हैं, पाँच पाँच सौ शब्द वाला निबंध कहीं ना दे दें आपको, ठीक है, कोई गारंटी है? तो कोई गारंटी नहीं। लेकिन यह है कि अगर बहुत पूछेंगे तो इनका भी दो ही प्रश्न होना चाहिए। इनका दो प्रश्न होगा तो पंद्रह पंद्रह शब्द का, चार प्रश्न करेंगे फिर सत सौ शब्द का करेंगे, अठारह सौ शब्द का करेंगे, नहीं, लेकिन इनका तय नहीं है। लेकिन यही है कि एक से अधिक पूछा जा सकता है। दूसरा है, ये तो चलिए 300 नंबर का है ही।
इसमें आपका जनरल ही लेके चलते हैं, चालीस प्रतिशत आपको प्राप्त ही करना है। और निगेटिव मार्किंग का मतलब आप सभी समझ में आता है कि निगेटिव मार्किंग आपसे पूछ के उन्होंने, चूँकि इसमें कुछ किया नहीं गया, पहले से ही तय था, थोड़ा सा क्लियरिफाई कर दिया गया, थोड़ा साफ कर दिया गया कि ऐसा है कि डेढ़ सौ प्रश्न पर निगेटिव मार्किंग रहेगा, गलती करेगा वन फोर्थ काट लिया जाएगा। पहले ये क्लियर नहीं था, पहले वो विकल्प था एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, कुछ ऐसे विकल्प थे। तो फाइनली उन्होंने आप लोगों से ही पूछ के, उनका कहना है कि आप ही पब्लिक गैलरी में मसले गए और आपसे पूछने के बाद उन्होंने ये निर्णय लिया कि डेढ़ सौ प्रश्न पे निगेटिव मार्किंग होना चाहिए। ये तो बहुत बढ़िया की है, ये एक संवैधानिक संस्था है BPSC, लोगों से पूछना ही चाहिए और विद्यार्थी तय करे कि BPSC का क्या फॉर्मेट होना चाहिए। आप इतने स्कॉलर हैं, आपका यह है कि हम सरकार बदलते हैं तो BPSC बदल देंगे, हद हो गया। लेकिन नहीं, आपको ऑब्जेक्टिव पैटर्न बढ़िया लगता है तो सब ऑब्जेक्टिव कर दिया जाए। क्या सिलेक्शन ले रहे हैं हम्म? चलिए एक पल के लिए बहुत अच्छा लगा भी, चलिए लोकतांत्रिक देश है तो आप पारदर्शिता रखने के लिए पूछ लिए। निबंध किससे पूछ के रखे थे? ये तो हम लोगों से आप पूछ लिए, इसके बारे में किसी से पूछे थे निबंध के बारे में? कंफ्यूज कर दिया है वो, उसका खुद का होमवर्क नहीं है, वो किस दिन एग्जाम लेगा इसका होमवर्क नहीं है। डेट दे दो, प्रेशर रिलीज करो विद्यार्थियों का, यानी खुश हो जाएंगे। जो प्रेशर क्रिएट होता है उस प्रेशर को रिलीज करने का एक तरीका है। आगे भी पूछेंगे कि ई विकल्प रहेगा कि नहीं रहे, तो सब तो कहेगा कि नहीं ई विकल्प हटा दीजिए। नहीं नहीं, इसका कोई उन्होंने क्लेरिफिकेशन नहीं किया है, इसका क्लेरिफिकेशन नहीं तो कैसे हम आपको बता दें। ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में चार विकल्प होते हैं। ठीक है, अगर पांचवा विकल्प, जिस समय पांचवा विकल्प पहली बार BPSC में आया था, ठीक है, तो हिंदुस्तान के किसी शिक्षक को अंदाजा नहीं था कि अब की जा रहा है बच्चा ना तो पांचवा विकल्प के साथ एग्जाम देके आया। सब एग्जामिनेशन हॉल से निकला तो कहा सर पांचवा विकल्प था, पांचवा विकल्प था, पते नहीं था, है ना। और वो जो BPSC के अध्यक्ष है वो हमारे नाना भी नहीं है भाई साहब, ठीक है। और नहीं हम सेटिंग गेटिंग वाले आदमी है कि इतना मेरी पहुंच है, हम सामान्य आदमी, हमारी पहुंच सिर्फ आप तक है, उसके ऊपर हमारे पहुंचे नहीं है। नहीं, सामान्य आदमी है, छोट मोट आदमी है हम, तो हमारी पहुंच सिर्फ आप तक है। इसके ना आगे हम सोचना चाहते हैं और ना सोचेंगे। आयोग ने जो दिया है उसको वेलकम करेंगे, क्योंकि हमको पता है कि इसे हम बदल नहीं सकते, क्योंकि हमारे पास उतनी पावर नहीं है।
अगर हमारे पास, हम चाहते हैं कि ये सब चीज़ बदल दें, अगर हम चाहते हैं कि ये सब चीज़ बदल दें, तो भगवान से हम यही कहेंगे कि भगवान हमको शक्ति दे, ठीक है, कि हम ये बदल सके। लेकिन हम ये बदल नहीं सकते हैं तो एज ए टीचर हम आपको कहेंगे कि इस चीज़ को वेलकम कीजिए और समय को बर्बाद मत कीजिए, ठीक है। तो हम एज ए शिक्षक इसको वेलकम करने का सलाह देंगे और आगे भी बदलते हुए स्वभाव को हम इनकार नहीं कर सकते। आगे भी पीसीएस अपने पाठ्यक्रम में बदलाव कर सकती है और उसके लिए भी हम क्या रहेंगे, तैयार रहेंगे, ठीक है। लाइट कट चुका है, ठीक है, लाइट कट चुका है, और अगर वो सब लाइट ऑफ कर सकते हैं तो कीजिए, तो थोड़ा जल्दी से वहां से ऑफ कीजिए, ठीक है। और देखिए अंदर से ऑफ होगा, कुछ देर तो चलेगा, ठीक है। तो ये डेली इस टाइम पे ये लाइट कटता, हमको पता था कि लाइट कटेगा, तो हम भाई बदल नहीं सकते, और बदलने के लिए हमको वो शक्ति चाहिए जो हमारे पास नहीं है। वो नीतीश कुमार के पास है, वो कर सकते हैं। और झूठे student power, student power, student power करके हम आपको प्रोवोक भी नहीं कर सकते और आपको हम भटका भी नहीं सकते, ठीक है। कौन सी के स्टूडेंट पावर? स्टूडेंट पावर बस उतने है कि परीक्षा के डेट दिवाएंगे आ कैंसिल करवाएंगे आ डेट आगे बढ़ाएंगे। हैं, हमार खून गर्म उतने होता है, उतने ले होता है कि परीक्षा के डेट दिवा दिए। स्टूडेंट पावर का अगर खून गर्म हो जाए तो सरकार बदल जाता है, परीक्षा नहीं, ठीक है। आप तो रेलवे एसएससी तक सीमित कर लिया आंदोलन को, बीएसएससी तो कैंसिल हो गया, कहाँ कहीं आंदोलन हुआ? BPSC क्वेश्चन लीक हुआ, बीएसएससी BPSC क्वेश्चन लीक हुआ, रोड पे उतरे, कोई प्रवोक नहीं किया आपको। यहाँ पे क्या है ना कि सीमित लोग हैं, कम संख्या है। एक करोड़ लोग फॉर्म भरा था रेलवे में, दो प्रतिशत लोग अगर हुंकार भर देंगे तो दो लाख हो जाएंगे। नहीं, हमारे प्यारे बच्चों, सिर्फ आप राजनीतिज्ञों के लिए हो सकते हैं, नहीं, हर युवा राजनीतिज्ञों के लिए प्यारा बच्चा होता है, शिक्षक के लिए नहीं। शिक्षक तो बस हमेशा हारना चाहेगा आपसे, हमेशा हारना चाहेगा आपसे।
बाप पुत्र से हारना चाहेगा और शिक्षक शिष्य से। हम आपको क्यों सड़कों पे उतरवाएँगे? हम तो कहेंगे कि भैया प्रैक्टिकल बनिए, व्यवहारिक बनिए, चेंज हो चुका है, बदलाव हो चुका है, उसके लिए आप मेंटली तैयार रहिए। पहला बदलाव एमसीक्यू ऑप्शनल पेपर जो क्वालिफाइंग नेचर का होगा। दूसरा बदलाव आपका निबंध पेपर का जुड़ जाना 300 नंबर का। तीसरा बदलाव निगेटिव मार्किंग को लेकर था, जो क्लियर सिर्फ किया गया कि ये वन फोर्थ हर प्रश्न पे काटा जाएगा गलती पे, पेनाल्टी के तौर पे। और चौथा संभावित बदलाव हो सकता है कि निगेटिव मार्किंग जो पांचवा विकल्प है उसको क्या कर दिया जाए, चार विकल्प के तौर पे प्रश्न प्रेजेंट किया जाए उनहत्तरवीं BPSC से। अब हम आपसे सवाल पूछना चाहते हैं कि आप इस बदलाव को लेकर विचलित हैं या उत्साहित? इसमें से कितने लोग विचलित हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए था या फिर करना चाहिए था? कितने लोगों को लगता है कि ये बदलाव नहीं होना चाहिए था? एक आदमी। कितने लोगों को लगता है कि बदलाव सही है, बदलाव नहीं होना चाहिए था, बदलाव नहीं होना चाहिए था? दो तीन लोग। बाकी लोग को समझ में नहीं आ रहा है कि क्या सही है क्या गलत है। डिसीजन मेकिंग का क्षमता नहीं है कि ऑफिसर भी नहीं है बने तो ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि हमको वैसे ऑफिसर चाहिए जो डिसीजन मेकर्स हों। ठीक है, हम गधों को लेके प्रशासनिक सेवा करेंगे ये उचित नहीं है सर। बुरा लग सकता है, डायरेक्ट बतबे बोलते हैं इसलिए बुरा लग सकता है। आप छोटी सी बात का सवाल का जवाब नहीं दे पा रहे हैं। हमने बस इतना कहा कि कितने लोग पक्ष में हैं कि ये बदलाव सही है, हाथ उठाएँ। पक्ष में है आधा संख्या। कितने लोग पक्ष में नहीं हैं? और कुछ लोग अभी भी न्यूट्रल जेंडर हैं, पते नहीं चला। ग्रेजुएट होंगे, सरकार बदलने का निर्णय लेते हैं, ये सरकार होना चाहिए, ये सरकार नहीं होना चाहिए, लेकिन एक छोटा सा बदलाव क्या कहें, नहीं क्या कहें। हाँ चल जाइए अंदर, लाइट आ गया है ना, बैठिए बैठिए, जाइए जाइए जाइए।
चलाइए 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 चलाइए, ठीक है, सब सब चलाइए ना, छोड़ दीजिए, हो जाएगा, मत चलाइए अब ज़्यादा। <laughs> मतलब ये है कि अगर हम छोटी सी चीज़ों का डिसीजन लेने में सक्षम नहीं है तो क्या कीजिएगा, पीसीएस भी मजबूर है, कतनो क्वेश्चन के क्वालिटी बढ़ा देगा, है ना, क्वालिटी बढ़ा देगा तो उसको कट ऑफ नीचे करना पड़ेगा। अगर आप बहुत खराब परफॉर्मेंस भी कीजिएगा तो तीसों नंबर पर सिलेक्शन लेने के लिए मजबूर हो जाएगा। तीस नंबर पे भी सिलेक्शन लेने के लिए क्या हो जाएगा, वो मजबूर हो जाएगा। ऐसा सिस्टम आप बना दियो, क्या करेगा? 500 सीटें मान लीजिए सिलेक्शन के लिए है कि 500 सीटें हमने निकाला, अब 500 अगर दो सौ नंबर कोई का नहीं आ रहा तो दो से अपना सिलेक्शन, उसका तो कोई निर्धारित नहीं है कि जिनका 60 प्रतिशत से, जिनका 60 प्रतिशत से नीचे नंबर आएगा वो एसडीएम नहीं बनेंगे। एसडीएम के लिए 60 परसेंट से ऊपर नंबर आना चाहिए, चाहे आईएएस में 60 प्रतिशत से ऊपर नंबर आना चाहिए आईएएस बनने के लिए, समझ आएँगे, आईएएस बनने के लिए। कि जितने लोग लोग आज़ादी से लेकर अभी तक है ना आईएएस बने हुए हैं अभी तक सिलेक्शन, 95 प्रतिशत लोग घरे जाना पड़ेगा। 95 परसेंट लोगों को 60 प्रतिशत से ऊपर नंबर नहीं है, लेकिन कलेक्टर हैं, ठीक है। और आपका यूनिवर्सिटी में 60 प्रतिशत नहीं आता तो लाजे कहीं कहते नहीं है, नहीं। हम कलेक्टर चयन कर रहे हैं साहब 60 प्रतिशत कम पे, पैंतालीस पैंतालीस परसेंट पे भी लोग यूपीएससी टॉप किए हैं, 40 प्रतिशत पे टॉपर मिल जाएँगे आपको। क्या करेगा यूपीएससी? यूपीएससी क्या करेगा? थर्ड डिविजनर को तो सिलेक्शन लिया है, पैंतालीस प्रतिशत से कम मतलब थर्ड डिवीजन 80 परसेंट तो थर्ड डिवीजन कलेक्टर सब घूम रहा है। आधा इथिक्स तो हमको सीखना पड़ता है, आठवां पास और नौवां पास अंगूठा छाप लोगों से हमको इथिक्स सीखना पड़ता है। वो लोग यूपीएससी का चौथा पेपर इथिक्स पढ़ के आते हैं और भ्रष्टाचारी बन गए। चौथा पेपर यूपीएससी में इथिक्स पढ़ना और आते हैं भ्रष्टाचारी बन जाते हैं। और ये ठेला चलाने वाले से हमको इथिक्स सीखना पड़ता है, टेंपू चलाने वाले से इथिक्स समझ सीखना पड़ता है, पेट्रोल डालने वाले से इथिक्स समझना पड़ता है।
और चार लाइन पढ़ लिए तो भगवान है या नहीं का फैसला कर देते हैं। नहीं, पूरा इंडिया भगवाने के वजह से इथिकल कुछ काम कर लेता है। अरे भगवान देख रहे हैं, तो अब ऊपर वाला तुम्हारा कर्म जो जो कर रहे हो ना तुम, सब देख रहा है ऊपर वाला। सहम जाता है, डर जाता है और वो इथिकल हो जाता है। गलत काम नहीं करना है। इसके लिए यूपीएससी का चौथा पेपर नहीं पढ़ा हो, पढ़ा? यहाँ दिन रात हम लोग भ्रष्टाचार से तबाह। पेपर लीक हुआ क्या किया होगा? अंगूठा छाप लोग, एक से पढ़ल लिखल लोग ही किए होंगे, हम्म, कि सामान्य लोग किए होंगे। हमारी पहुंच तो आप तक है, इससे ज़्यादा हम पहुंचे नहीं बनाना चाहते। हमार हई हैं, हमार हऊ हैं, इस सब पे हमको भरोसे नहीं है। आप हैं तो हम हैं, बस इतना जानते हैं, हम हैं तो आप हैं, बस इतना जानते हैं, आप नहीं हैं तो हम अपने घर हैं, आप अपने घर, ठीक है। हम तो बस इतना ही जानते हैं, इतना ही, इससे ज़्यादा न जानते हैं ना जानना चाहते हैं। तो जो लोग इस बदलाव से विचलित हुए होंगे उनसे बस हम यही सविनय निवेदन करना चाहते हैं कि इस बदलाव से वो विचलित ना हो। जो चीज़ें आई हैं सामने उसकी तैयारी क्या करें, प्रारंभ करें बिना किसी विचलन के। बहुत नेता लोग आएंगे, ये गलत है, वो गलत है, ये सही है, आप भटकना मत, डाइवर्ट मत होना। इससे पहले भी तुमने आंदोलन किए थे, क्या तुम्हारे जीवन में बदला है? अगर कोई नेता आता है बदलाव करने के लिए और तुम्हें अगर प्रवोक करता है, जागरूक करता है, तो उससे लिखित लो कि मृत्यु पर्यंत लड़ते रहोगे। अनशन पे बैठो और तब तक अनशन मत तोड़ना जब तक बातें मान ली जाए, नहीं तो तुम दम तोड़ देना, है ना, पोटी श्री रामुलु की तरह। किसकी तरह? पोटी श्री रामुलु आंध्र प्रदेश के बंटवारे में भाषा के आधार पर पहला राज्य बना था उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश, और पोटी श्रीरामुलु अनशन पे बैठे और अंठानवे दिन उनकी मृत्यु हो गई। कोई ऐसा लीडर हो तो फिर बुलाना, नहीं तो सब तो वही है, सिर्फ तुम्हारा फायदा उठा लेंगे। कोई कल्याण नहीं होता यार किसी का। यहाँ पे जिस दिन गुफा से बाहर निकले थे होमो इरेक्टस मानव, कि पेट का और भूख का आविष्कार किसी साइंटिस्ट ने नहीं किया है। किया है? एगो फलानवा साइंटिस्ट हुए थे, भूख का आविष्कार कर तो अब से भूख लग रहा है।
हम कुछ भी नहीं जानते थे तब भी हमको भूख लगता था, और पेट कैसे भरना है उसके लिए हम अखेट या संग्रह करते थे फल फूल जंगलों से। वो मेरा अर्थ व्यवहार था। क्या था? हम आर्थिक मानव तो शुरू से हैं। ये सेवा, वो सेवा, ये सेवा, ये हित, वो गरीब, वो धनी, वो मह, दूगो पैर देखे सही सलामत है, दूगो हाथ सही सलामत है। हमको तबे गरीब कहना ही दोनों जब हाथ और पैर कट जाए, उससे पहले हम गरीब नहीं हो सकते। ठीक है? और कोई गरीब कहे तो उसका जबान खींच लेना। ठीक है? हमको मजबूत बनाओ। गरीब का धौस दे दे के, दे दे के, दे दे के, दे दे के और गर्त में लेके चले गए, और इंडिया में एक कल्चर बन गया गरीब आइडेंटिफिकेशन का। हर व्यक्ति लगा हुआ है अपने आप को गरीब आइडेंटिफाई करने में। <laughs> युग जीतेंगे ये लोग। क्या जीतेंगे? युग। इनको अपने को गरीब आइडेंटिफाई करने से फुर्सत मिले तब ना भाई। ये तुम्हारा संपन्न है, तुम बस इस पे काम करो, इसको फर्टाइल बनाओ, कुछ भी नहीं बिगड़ा है। 300 नंबर का निबंध ही सिर्फ जुड़ा है। आप जैसे तैयारी करते थे वैसे ही तैयारी कीजिएगा। ऑप्शनल पेपर जैसे तैयारी करते थे वैसे ही कीजिएगा। यूपीएससी ने कुछ नहीं बदला है। बीपीएससी का भविष्य यूपीएससी में है। बात समझे? कहाँ है बीपीएससी का भविष्य? कहाँ है? यूपीएससी की तैयारी करो। अगला कदम पूरी तरीके से बीपीएससी यूपीएससी ना हो जाए। खाली क्या चेंज है? एगो ऑप्शनल पेपर ना, बाकी जीएस वही है, निबंध वही मात्रात्मक कमी है। एगो ऑप्शनल पेपर है हिस्ट्री, चाहे कोई अदर विषय है ऑप्शनल पेपर, वो खाली मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कर दिया, कल को 300 नंबर का कर दिया तो क्या कीजिएगा? फिर से यथावत। आप जानते हैं भविष्य में क्या होगा, कोई नया अध्यक्ष चेंज होगा, नीतीश कुमार चेंज हो जाएंगे, ठीक है। दिक्कत हमारे साथ समाज में जानते हैं क्या है कि जब आदमी तख्त पे चला जाता है तो ये भूल जाता है कि उससे पहले भी कोई इस तख्त पे था और इसके बाद भी इस तख्त पे कोई आएगा। लेकिन ये समझ लेता है कि सबसे पहले ये अंतिम हम ही व्यक्ति हैं, ना इससे पहले इस तख्त पे कोई आया था, ना इसके बाद कोई तख्त पे आएगा। इसका मतलब तानाशाह बन जाते। जब सुत के उठे चेंज, जब सुत के उठे चेंज, है ना। हरी हरी चूड़ियां बना दिए, जैसे लगता है चूड़ी में पहने हुए हैं हाथ में, खनका रहे हैं। जब जाते हैं उन्हें झमका देते हैं, जब जाते हैं उन्हें झमका देते हैं। नहीं, झमकाना भी एक कला ही है। पायल सब लोग पहनता है, झमकाने किसी किसी को आता है, ठीक है। अब देखिए ना, मेरे पास ये डिजिटल बोर्ड है, सब कुछ है, लेकिन हमको झमकाने नहीं आता है, ठीक है।
लेकिन हाँ विषय पे बोलने आता है। ये नहीं ना बोलेगा, हमको ना बोलना है। क्या बोर्ड की आवश्यकता, कितनी पड़ी, कोई कोई झमका भी देगा। तो इसी को जो पायल पहन के चल रहा है बड़ा सॉफ्ट, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो झमका रहा है वही कलाकार है। नहीं तो हमारे समाज में जो झमका रहे हैं लोगों का ध्यान उन्हीं पे जा रहा है। हो सकता है कि फैक्ट कहीं और हो और फंस कहीं और गए, और उलझ के जब निकलिएगा तो पता रहेगा सुलझाने का आपके पास फुर्सत नहीं है। आप अपने टेबल और कुर्सी को एक बार देखिए, ऑब्जर्व कीजिए, और आप अपने पीसेस निकालने का है ना सिटिंग पावर वहीं पे बैठाइए, ठीक है। अगर दो घंटा बढ़िया से बैठ जाते हैं तो प्रैक्टिस आपकी बेहतर हो सकती है। जो भी BPSC ने चेंज किया उसमें जानने वाला कोई बात था विशेष? इसमें उलझाने से ज़्यादा बढ़िया है कि तैयारी कैसे की जाए, इस पर बात की जाए। प्रैक्टिकल बात तो यही है। तो तैयारी के लिए बस इतना ही था कि जैसे तैयारी चल रही थी वैसी। अब प्रैक्टिस आपको लिखने की अनिवार्य रूप से करना हो। आप सुने ना, practice main make perfect. Practice आदमी को बहुत परफेक्ट बना देता है। इस पे आएंगे। इसमें से इतने लोग हैं जो मार्शल आर्ट सीखते हैं। आप मार्शल आर्ट क्या ठीक है, मार्शल आर्ट आप सीखते हैं, किस बेल्ट तक पहुंचे हैं आप? ब्लैक बेल्ट पहुंच गए दो महीना बाद। माने पहले व्हाइट बेल्ट मिला होगा, फिर येलो बेल्ट, हाँ, उसके बाद ब्राउन, हाँ, ऑरेंज, ओके। मतलब ये है कि पहले मार्शल आर्ट जब जाइएगा सीखने तो व्हाइट बेल्ट मिलेगा, फिर दूसरा उनको येलो ग्रीन येलो बेल्ट मिलेगा, तीसरा ऑरेंज, चौथा ग्रीन, पांचवा ब्लू, छठा पर्पल, सातवां ब्राउन, फोर, फिर अलग अलग मिलेगा फोर थ्री टू वन, उसके बाद ब्लैक। कितने साल की प्रक्रिया है? तीन साल, कहीं कहीं पाँच छः साल भी लग जाता होगा, चार साल। हम मोटा मोटी पाँच छः साल मान लेते हैं, क्या दिक्कत है? मानने में कोई दिक्कत है? या एक्स वाई जेड मान के लोग सृष्टि बदल दिए? नहीं।
खाली वहाँ माने तो सब साइंटिफिक है, हम मान ले कि भूत है तो अंधविश्वास है। नहीं, ये दुनिया है, क्या कीजिएगा। गणित में माने तो गणितज्ञ है, और सामाजिक दुनिया में माने तो अंधविश्वासी है। पाँच साल, ठीक है। व्हाइट बेल्ट में जब आप गए होंगे पहली बार तो रेल दिए होंगे नहीं? बच्चों को जब व्हाइट बेल्ट जब पहली बार सीखने जाएगा ना कहीं, है ना, तो उसको लगता है ना जो उतने कोच के मारेंगे उतने क्या होगा, परफेक्ट जाएगा। वो में तो हाथ में मुचका लेगा। आप कभी फाइटा फाइटी करके देखिएगा, दुए फाइट में आपका हाथ मुचुक जाएगा, लेकिन ब्लैक बेल्ट मारते रह जाएगा, उसके हाथ को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाथ में तीव्रता की आवश्यकता नहीं है, फॉर्म किसकी आवश्यकता है, फॉर्म की। बच्चा जब मारेगा तो उसके टीचर बोलेगा, रुक, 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 क्या कर रहा है, स्पीड पे नहीं, फॉर्म पे ध्यान दो, ठीक है? नहीं फॉर्म तो ऐसे तुम तुम्हारा हाथ तोड़ लेगा, नहीं ऐसे ही कुछ होता होगा, मूव्स यही है। तो फॉर्म्स पे ध्यान दिलवाता है। चल ठीक है, चल ठीक है, क्या हुआ भाई, कोई दिक्कत हो तो बोलिए सर, हमसे पूछ लीजिए, ठीक है। ये बहुत सामान्य सी चीज़ है, ये जीवन की बहुत सामान्य सी चीज़ है। आप जहां आए हैं वहां से भी एग्जाम्पल दे सकते हैं। जब आप पढ़ लिख लेते हैं ना, हर जगह एग्जाम्पल है, क्योंकि ऑब्जर्व करके लिंक करने आपको आता है। दिमाग फर्टाइल है याद रहेगा, नहीं दिमाग फर्टाइल है लाख पढ़ लो कुछ दिमाग में नहीं रहेगा। इसको ठीक करो पहले, यहाँ ठीक रहेगा ना ये, तो बीज डालना, पुष्पित होगा, पल्लवित होगा, फलवित होगा, सब होगा, फल भी मिलेगा। लेकिन ये बंजर है तो तुमको तो इसको उपजाऊए बनाने में तुमको लगेगा दो साल। बुरा मत मानना भाई, दो साल उपजाऊए बनाने में, आ कहीं प्रैक्टिस कर लिया है पाँच पाँच साल रट्टा मारने का, तो उसी में ना परफेक्ट बना होगा तुम। जब तुम ये जानते हो कि प्रैक्टिस मेक परफेक्ट, तो अगर तुमने कभी जीवन में गलत तरीके का प्रैक्टिस कर लिया होगा तो तुमको तो आदत गलती करने का ना हो जाएगा। खाली प्रैक्टिस करने से नहीं ना होता है, किस दिशा में प्रैक्टिस चल रहा है उससे ना निर्भर करेगा बात, है कि नहीं? तो इसके मार्शल आर्ट में तुमको तो प्रैक्टिस ना करवाता है। अच्छा, व्हाइट बेल्ट से जब तुम ब्राउन बेल्ट में जाते हो या येलो बेल्ट में जाते हो तो मैं क्या बदल जाता है? बस आराम से बताना, कुछ बदलता है कि बस वही रह जाता है?
और उसके बाद एक बतिया ब्लैक बेल्ट तक होता है। ना ना, एक बतिया, एक बतिया सारी रतिया, ये होता है सर। बस इतने जानिए, कुछ नहीं बदलता सर, कुछ नहीं बदल रहा है। यहां भी कुछ नहीं बदला BPSC में, भ्रम में केवल रहे हैं हम लोग। बढ़िया किया है, बदलाव अच्छे के लिए भी होता है, कभी कभी हर बदलाव जरूरी नहीं कि अच्छा ही हो, लेकिन निबंध ने बदलाव को अच्छा कर दिया है। चपरासी नहीं ना चुन रहा है जी, खाली निबंध, खाली मल्टीपल चॉइस कर दिया वहां पे, वो बाद में वो सुधार लेगा, बाकी तो एकदम बढ़िया कर दिया। पीसीएस के एग्जाम जैसा होना चाहिए वैसे ही किया है कि ब्लैक बेल्ट तक चल जाएगा लेकिन कुछ नहीं बदलेगा, केवल फॉर्म, किक, यही प्रैक्टिस और पैर फेंकने का प्रैक्टिस होता रहेगा। नहीं ब्लैको बेल्ट बन जाएगा ना तो प्रैक्टिस, जानते हैं तुम किस चीज पे प्रैक्टिस करता है? ब्लॉक पंच पे। किस पे करता है? तुम व्हाइट बेल्ट में भी तुमको ब्लॉक पंच पे ही, अ, अ, ब्लॉक पंच पे ही प्रैक्टिस करवाया गया, और ब्लैक बेल्ट में भी तुमको ब्लॉक पंच पे ही प्रैक्टिस करवाया जाएगा। वो तब तक प्रैक्टिस जारी रहेगा जब तक कि वो रिफ्लेक्सिव एक्शन में कन्वर्ट ना हो जाए। इसमें रिफ्लेक्सिव एक्शन यानी कि जब ब्लैक बेल्ट हो जाते हो और अगर तुम्हारे से कभी मारपीट कहीं किसी से हो जाए तो तुमको मुष्टिका का प्रहार करने के लिए सोचने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ऐसे रिफ्लेक्सिव मूव में तुरंत ऐसे हो जाओगे, तुम्हारे बीच को विचार करने की आवश्यकता नहीं। और हम लोग, लेकिन तुम एकदम डिफेंसिव मोड में जाओगे। और हो सकता है कि बहुत ज्यादा समय नहीं लोगे, वो रिफ्लेक्सिव एक्शन में तुम्हारा अपने आप क्या है, वो लग जाएगा पंच की, वहीं पे क्या हो जाएगा, गिर जाएगा। तुमको सोचने, रिफ्लेक्सिव एक्शन समझिए, मतलब तुम कर दोगे और तुमको पता भी नहीं चलेगा। उस लेवल तक जब तक नहीं पहुंच पहुंच जाते जब तक तुमको ब्लैक बेल्ट नहीं मिलेगा। ब्लैक बेल्ट का मतलब होता है कि ये अब लड़का रिफ्लेक्सिव एक्शन में पहुंच गया है प्रैक्टिस करते करते। कैसे पहुंचा है? प्रैक्टिस करते करते कुछ नहीं बदला, block punch, block punch, block punch, block punch, block punch. Teacher जानता है, टीचर इस बात को जानता है कि अभी ये बच्चा पहली बार आया है, स्पीड बहुत मांगेगा, स्पीड बहुत मांगेगा। टीचर को अपना पेशेंस लूज नहीं करना चाहिए।
वो चल जाएगा तुम्हारे स्लो स्पीड की वजह से, जाने दो, एक दिन तीन साल के बाद आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच साल का हिसाब पूछ लेना उससे कि क्या किया है। यहाँ से झूठ थोड़ी बोलेगा, यहाँ कोई झूठ बोलेगा जी? यहाँ से अपने माता पिता से झूठ बोल लेना, खुद से थोड़ी तुम झूठ बोलेगा। तुमको पता है कि तुमने क्या किया है लाइफ में? नहीं। रिफ्लेक्सिव एक्शन में पहुंचता है। कोई भी ब्लॉक में फाइटिंग में कुछ नया चीज नहीं सिखाया। बात सत्य है कि नहीं? अरे थोड़ा बहुत चीजें हैं वो ठीक है, वो सब प्रैक्टिस मोड में, तुम्हारा पैर, हाथ, बॉडी का एक्शन, उसी पे प्रैक्टिस परफेक्ट करता है वो। तुमने मार्शल आर्ट के क्षेत्र में प्रैक्टिस किया, ब्लैक बेल्ट बन गए और तुम वहां तक पहुंच गए जहां पे एक्शन लेने के लिए तुम्हें सोचने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती, तो तुम परफेक्ट बन गए। क्या बन गए? परफेक्ट। तो जो परफेक्शन है किसी भी पढ़ाई में, खेल में, कूद में, कहीं भी, जो परफेक्शन है वो प्रैक्टिस से ही आती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन प्रैक्टिस को हमेशा ये मान लें कि प्रैक्टिस से निपुणता आती है, ये सही नहीं है। प्रैक्टिस से सिर्फ इतना होता है कि आप उस चीज को अस्थायी कर लेते हैं जिस चीज की प्रैक्टिस करते हैं, बस इतना होता है। अगर आपने गलत चीज का प्रैक्टिस किया है तो जीवन में गलत करने की आदत बन जाएगी। और हमारा जो नेचर होता है भाई साहब, कलाम साहब भी कहते हैं, आदतन होता है। क्या होता है? आदतन। हमने अनुशासन ही हीन है, हम अनुशासनहीन नहीं है, आदतन वैसे प्रैक्टिस किया है हमने बचपन से। गाड़ी टेढ़ लगाने का, साइकिल टेढ़ लगाने का, वो जाएगा ही नहीं जल्दी, वो आदतन है और तुम्हारे करेक्टर में आ गया है वो प्रैक्टिस। और सबसे बड़ी दिक्कत है ना कि इस सब प्रैक्टिस का वो आपके करेक्टर में ढल जाता है, चरित्र में, व्यवहार में ढल जाता है। बस तुमको यहीं पे क्या करना है, सुधार करना है। अनुशासित आज से हो जाओ, निबंध में तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। बचपन से लेके अब तक की कहानी होगी निबंध। निबंध कोई शिक्षक तैयार नहीं करवा सकता इंडिया में, पहली हकीकत। निबंध कोई पढ़ा नहीं सकता इंडिया में, बस वो सिर्फ भ्रम है। तुम बचपन से लेके अब तक कितना अनुशासित रहे हो, इस चीज का प्रैक्टिस है निबंध। तो बताओ कोई टीचर कैसे ठीक कर देगा? दो दिन में लोग इंटरव्यू की तैयारी करवा देते हैं।
वो एक आपका भय होता है, कुछ बेसिक चीजें होती हैं जिसे सीखनी होती है। तो हम लोग बस निबंध में आपको कुछ बेसिक चीजें क्या करेंगे, पढ़ाएँगे, जिसको पढ़ाने में लगभग सिक्स मंथ लगेगा, लगभग सिक्स मंथ, सिक्स मंथ। हाँ, थोड़ा हम ले दे के स्लो पढ़ाने वाले लोग हैं, इस कारण सिक्स मंथ कहा। कुछ लोग तो तीनों दिन में कंप्लीट करेंगे, चारों दिन में कंप्लीट करेंगे, कुछ लोग तो रातों रात जादूगर भी आएँगे, जादूगर भी आपके जीवन में क्रांति कर देंगे। आप क्या कर देंगे? क्रांति। और रातों रात आप बन गए डीएसपी। पाँच बजे भोर में उठ नहीं होता इन लोगों को, नहीं उठने के लिए कर पहाड़ टूट जाए। हमारे पास कहता है सर ऑनलाइन हो गया, हमको थोड़ा ऑनलाइन दे देते सर, आप उतना दूर से आ नहीं पाते हैं। बोले इससे पहले कैसे आता था? तुम में तो मेहनत करने की क्वालिटी नहीं, तुम कैसे कलेक्टर बनेगा जी? तुम निकालेगा कैसे कोई चीज? तुमको क्लास में बैठ के पढ़ने की, हम लोग इतना मानते हैं कि तुम किसी चीज की सब्सक्रिप्शन ले लो, एट ए टाइम तुम नहीं पढ़ पाएगा। एगो स्टूडेंट हमार हिंदू के सब्सक्रिप्शन दिलवा दी एक हजार रुपया के, इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट, कि सर हिंदू में हिंदी मीडियम में एगो आता है पेपर। हम बोले कि ठीक है देख लेंगे कैसे सब्सक्रिप्शन आता है, थोड़ा दिलवा दीजिए। तो कुछ कुछ बटन टिपी, हमारे अकाउंट से एक हज़ार रुपया कट गया, हमको सब्सक्रिप्शन मिल गया। एक साल का था। एक सप्ताह जोश में देखे पेपर में हिंदी में, लेकिन हमको पता चला कि हिंदू का इंग्लिश से बढ़िया है, हिंदी बहुत खतरनाक है। ठीक है, ये से बढ़िया तो हम इंग्लिश से क्या कर ले, पढ़ ले। और भाई साहब उधारे चल गया, ऐसे ही है, आज तक देखे नहीं हम, दो चार दिन देखने के बाद ये हाल होता है। लेकिन आप देखो आजकल डिजिटल दुनिया में, डिजिटल सामंतवाद में तुम देखो, डिजिटल सामंतवाद के गुलामों सुनो, दिक्कत जानते हो क्या हुआ है कि ये रातों रात कलेक्टर बना रहा है, चार महीने आए हुए नहीं हुआ, लेकिन देखिए टॉपर सब बना दिया ये लोग, लाखों टॉपर। भौकाल, बहुत भौकाल है सर। अब तुम लोग उसी भौकाल में घुस के सपने देखोगे और एक चीज ढूंढोगे, वो असफल है, वो सफल है, वो असफल है, वो सफल है, वो सफल है, वो सफल है। सफल और असफल में क्या अंतर है? सफलता और असफलता में क्या अंतर है? असफलता में तुम रुक जाते हो और सफलता तो सफर का नाम सफलता है, तुम चल रहे हो, यही कम बड़ी सफलता नहीं है।
तुम पाँच बजे भोर में नहीं उठते हो, हम पाँच बजे भोर में उठते लेकिन ऐसा नहीं था कि तुम्हारा पाँच बजे भोर में उठना तुम्हारे लिए बहुत टफ था और हमारे लिए बहुत आसान था, ऐसा नहीं था। हम भी नहीं उठना चाहते थे और तुम भी नहीं उठना चाहते थे। कौन इस ठंडा में पाँच बजे भोर में बाथरूम में जाकर नहाना पसंद करेगा प्रिंस? कोई करेगा? हैं? ये पूरा इन ये जितने स्टूडेंट लोग हैं, ये लोग तो बारह दो बजे आजकल फैशन में सोते हैं, ठीक है, नौ बजे खाना खा के जाते हैं आइसक्रीम खाने, ठीक है, आजकल का नया ट्रेंड आया है ये सब। हम सबसे ये पूछना चाहते हैं, आप लोग बताइए इस ठंडा में कितने लोग सुबह में उठ के शौक से बाथरूम में नहाने जाएंगे? बरियारी नहीं, मन के विरुद्ध नहीं जाना है। एक आदमी जाएगा, दो आदमी जाएगा, आप भी जाइएगा। देखो अच्छा दस गो लोग हैं, दस चलो बीस गो लोग हैं, हम भी जाते हैं, हम भी जाते हैं सर, जानते हो कि जाते हैं, छह बजे क्लास लेना होता है, हमको ड्यूटी पकड़ना है ना सर, स्नान ध्यान करके जाएंगे। और जिस दिन छुट्टियां नहीं रहता है ना सर, जिस दिन छुट्टी रहता है वो दिन नौ बजे चाँप के सोते हैं। तो हम ये कह रहे हैं ना कि सफल व्यक्ति हो चाहे असफल व्यक्ति हो, सब आराम करना चाहते थे। एक ने आराम कर लिया और एक ने आराम नहीं किया। यानी कि सफलता प्राप्त करने के लिए जरूरी नहीं है कि आप वो करें जो आपके लिए इंटरेस्टेड हो। सफलता प्राप्त करने के लिए ये बहुत बड़ी जरूरत है कि आप वो करें जिसमें आपका इंटरेस्ट ना हो। हर आदमी, मेरा इसमें इंटरेस्ट नहीं था, मेरा इसमें इंटरेस्ट नहीं था, है ना। जिसे लगता है कि इंटर में कॉमर्स लिए थे उनको इंटरेस्ट था जन्मजात, नहीं, दसवां तक तो कभी कॉमर्स से भेंट नहीं हुआ, आई, आईकॉम ले आईकॉम हो गए। पूछ लीजिए कहे लिए थे, इंटरेस्ट था। पूछ दीजिए कब पैदा हुआ, इंटरेस्ट, तो जवाब नहीं है। हर व्यक्ति इंटरेस्ट था, इंटरेस्ट था, इंटरेस्ट का छीछा लेदर कर दिया ये लोग। सफलता का रहस्य इंटरेस्ट में नहीं, सफलता का रहस्य तो वहां छुपा हुआ है जहां तुम्हारा इंटरेस्ट नहीं, ठीक है। लेकिन तुम इंटरेस्ट ढूंढ रहे थे, कहां से हम देते इंटरेस्ट? हम तो तुमको एक ही चीज कहेंगे, चार बार पढ़ो सही दिशा में, गति कम रखो। दुनिया में सबको समस्या है, निश्चित रूप से चीजें अचानक से बदलती हैं तो हमें विचलित जरूर करती हैं।
निश्चित रूप से हमें विचलित ज़रूर करती हैं, लेकिन मेरा यही मानना है कि ज़रूरी नहीं है कि हम आपको एक चीज़ को दस बार पढ़ने के लिए कहेंगे तो हमें कौन सा इंटरेस्ट पैदा कर देंगे। लेकिन हम सब जानते हैं कि प्रैक्टिस ही तुम्हें क्या बनाएगा, परफेक्ट बनाएगा, लेकिन सही दिशा में, सही दिशा में। एक ही चीज़ का बार बार प्रैक्टिस करना इंटरेस्टेड नहीं होता, इंटरेस्टिंग नहीं होता। लेकिन वहीं पे सफलता का क्या है, रहस्य छुपा हुआ है। समस्या हमको भी है, तुमको भी है, हम लोग अपने अपने तरीके से समस्या का समाधान करते हैं। मृत्यु के बाद ही समस्या हमारे जीवन से जाएगी। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा इतना दबाव में मत चल जाओ कि अपने माइंड को बिखार दो, बाप रे बाप कुछ बदल गया है। कुछ नहीं, कुछ नहीं बदला है, बस एक निबंध जुड़ गया है और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन तुमको भ्रम में रखने के लिए, है ना, खाली उसका खेला किया गया है। क्या किया गया है? खेला, कि तुम्हारा माइंड विचलित हो थोड़ा, लेकिन विचलित होने की आवश्यकता नहीं है। क्योंकि आप हमारे यहाँ ये समझने के लिए आए थे कि क्या बदला है, जिसपे मैंने आते ही उस बदलाव पे क्या किया, बात कर लिया कि पहला मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को लेके हिस्ट्री में बदलाव हुआ, ऑप्शनल पेपर में बदलाव हुआ, सॉरी और हिस्ट्री पढ़ाते इसका हिस्ट्री हिस्ट्री बार बार निकला, ऑप्शनल पेपर में बदलाव हुआ, उसका मेरे पास ये प्लान है। अब केवल बात भाषण दे के काम नहीं ना चलेगा, समाधान पे ना काम करना होगा। कार्ल मार्क्स के पहले वाले जितने समाजवादी थे वो यूटोपियाई कहलाते थे, काल्पनिक समाजवादी। ये होता तो बढ़िया होता, ये होता तो बढ़िया होता, लेकिन कार्ल मार्क्स जब आए तो वो बहुत वैज्ञानिक समाजवादी थे। उन्होंने एक्शन बताया कि कैसे समस्या का समाधान हो सकता है। बदलाव हो गया। टीचर का काम है बच्चों तक समस्या का समाधान लेकर आना। तो जो पहला टॉपिक है बदलाव का वो है ऑप्शनल पेपर, जिसमें 100 प्रश्न होंगे। जो ऑप्शनल पेपर लोग पढ़ते हैं यूपीएससी के जितने भी विद्यार्थी हैं, वो अपना ऑप्शनल पेपर जैसे जारी रखते हैं वो रखेंगे। अब केवल बीपीएससी का वो 100 क्वेश्चंस जो अध्यक्ष के हिसाब से आसान नहीं होगा, यानी 40 क्वेश्चन भी सॉल्व करना इतना आसान नहीं होगा उनके हिसाब से, उसके लिए उस संभावना को देखते हुए हम हर शनिवार को फिलहाल 12 से 2 पीएम, ये भविष्य में 1 से 3 भी हो सकता है, ठीक है, 12 से 2 पीएम ऑप्शनल, चूंकि मैं हिस्ट्री पढ़ाता हूं तो हिस्ट्री का डिस्कशन क्लास रखेंगे 2 घंटे का।
बस बेसिक में, बेसिक हिस्ट्री में और ऑप्शनल पेपर के हिस्ट्री डिस्कशन में इतना अंतर रह जाएगा। ऑप्शनल पेपर, बेसिक तो हम में भी हिस्ट्री पढ़ाते हैं और ऑप्शनल पेपर में जब हिस्ट्री पढ़ाएँगे तो उस बस ऑप्शनल पेपर के हिस्ट्री डिस्कशन में दस गुना ज़्यादा, दस गुना ज़्यादा टेम्पर बढ़ जाए। बात समझे? क्या बढ़ जाएगा? टेम्पर। थोड़ा सा डिटेल करने की प्रवृत्ति उसमें और ज़्यादा हो जाएगी। बात समझे? क्लियर है? और चूँकि दो घंटे का क्लास होगा सप्ताह में, तो आपका जो यूपीएससी का ऑप्शनल पेपर समाप्त होने के साथ साथ आपके ऑब्जेक्टिव डिस्कशन भी सिलेबस के साथ क्या हो जाएँगे? समाप्त हो जाएँगे। ठीक है? तो पहला उपाय मेरे पास ये है, किसी को पता नहीं है कि वैकल्पिक प्रश्न का नेचर कैसा होगा, जिसका जो ऑप्शनल पेपर होगा ये बात तय है कि उसी से होगा। लेकिन हम लोग उस जमाने के लोग हैं कि जिस समय यूपीएससी पीटी में भी ऑप्शनल पेपर रखा करती थी और उसमें 120 प्रश्न पूछा जाता था, लेकिन वो पीटी में क्वालिफाइंग नेचर का नहीं था, उसके नंबर के साथ आदमी क्वालिफाई करता था। तो हम लोगों को आइडिया है कि कहाँ पे कैसे बात करनी है, ठीक है। दूसरी बात निबंध की है। पहला हिस्ट्री का क्लियर हो गया, जितने लोग हैं, अगर जो लोगों का ऑप्शनल पेपर हिस्ट्री नहीं, हम केवल डिस्कशन क्लास में ज्वाइन करना चाहते हैं भाई, केवल शनिवार वाला क्लास, तो वो उसके लिए हमसे क्या कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। वो आराम से उसके लिए भी केवल उसी क्लास के लिए हमसे बात कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा बदलाव हुआ है निबंध। निबंध 300 नंबर का है, यानी कि जो आपका ऑप्शनल पेपर 300 नंबर का होता था, आज भी मेरिट उतने ही नंबर पे निकलेगा जितना कल निकलता था। इंटरव्यू के नंबर के साथ 1020, 300, 300, मैं 600 का जीएस, 300 का निबंध, 900, 120 नंबर का इंटरव्यू, 1020। मेरिट इतने पे निकलेगा, लेकिन आपको हिंदी और ऑप्शनल पेपर देना पड़ेगा। निबंध का थोड़ा नेचर पे बात कर ले कि क्या हो सकता है, क्योंकि निबंध बदला है। संभावना पे बात कर सकते हैं सिर्फ। और संभावना क्या होगा, हमारे पास मॉडल किस चीज का है, यूपीएससी के अलावा है कोई मॉडल नहीं यूपीएससी के अलावा। ये इस साल जो निबंध का प्रश्न पूछा है उसका ये पीडीएफ है।
अच्छा, इस मेंस प्रश्न पत्र को सॉल्व करके मेरा एक विद्यार्थी विश्वजीत अनीता सिंह इस बार यूपीएससी का इंटरव्यू भी दिए हैं, यानी मेंस क्वालिफाई किए हैं। और हम समझते हैं, भगवान से यही दुआ करते हैं कि वो फाइनल रिजल्ट लेकर आपके बीच आए। ठीक है, विश्वजीत अनीता सिंह ने ये पेपर जरूर दिया होगा, ठीक है, क्योंकि इसी लेटेस्ट ये अभी जो अभी जो कुछ दिन महीना पहले जो मेंस हुआ था उसका निबंध पत्र है। अब देखिए इस निबंध पत्र का नेचर यूपीएससी का। अब इस निबंध प्रश्न पत्र में मेंस 2022 का है और प्रश्न पूछने का जो नेचर होता है वो ये होता है कि खंड ए और बी प्रत्येक में से एक एक विषय चुनकर दो निबंध लिखिए, जो प्रत्येक लगभग हजार से 1200 शब्दों का होगा और एक प्रश्न 125 नंबर का होगा, यानी कि टोटल 250 नंबर। ठीक है, अब आप समझिए इस चीज को। क्या यूपीएससी आपको लगता है, बीपीएससी लगता है कि क्या इससे अलग कुछ पूछेगी? हमारा जहां तक मानना है कि 300 नंबर का बीपीएससी का निबंध है तो यूपीएससी से भी एक कदम आगे है। तो बस ये हो सकता है कि आपको दो से तीन लिखने के लिए कहे या फिर दो ही लिखने के लिए कहे। अगर बीपीएससी दो लिखने के लिए कहेगी तो उसके शब्द कितने हो जाएंगे, 1500 और 1500 शब्दों के। ठीक है, अगर तीन लिखने के लिए कहेगी तो एक एक हजार शब्दों का हो सकता है। अगर कहीं कोई गारंटी नहीं है, चार कहीं कर दी तो फिर आठ आठ सौ। हम समझते हैं कि ना हमको तीन पे जाना है ना चार पे जाना है, यही मान के चलना है कि यूपीएससी का ही बिहेव रखेगी और वो दो ही निबंध लिखने के लिए देगी। अब यह है कि निबंध प्रश्न पत्र में आपको आठ प्रश्न होंगे, खंड ए और खंड बी में, और दोनों खंडों में से कोई एक एक प्रश्न चुन के चार चार प्रश्न होंगे। यूपीएससी में चार चार प्रश्न है, बीपीएससी ने यह भी तय भी नहीं किया है कि हम कितने प्रश्न टोटल पूछेंगे और कितने में से आप दो या तीन लिखेंगे, जो भी उसका आएगा आगे। फिलहाल यूपीएससी के निबंध पेपर में दो ग्रुप होते हैं, सब दोनों ग्रुप में चार चार प्रश्न होते हैं, उसमें से दोनों ग्रुप में से कोई एक एक प्रश्न लिखने होते हैं और आपको छह प्रश्न छोड़ देने होते हैं, यानी कि इसमें से अलग-अलग विषय पे होंगे। अब आपको जो पसंद है, आप जिसमें आप लगता है कि लिख सकते हैं उस पे लिखेंगे आप। जाहिर सी बात है कि बीपीएससी हो चाहे यूपीएससी, आपसे है ना गाय एक चौपाया जानवर है, इस पे नहीं लेख पूछेगा।
गाय पे लिखिए, हाथी पे लिखिए, अपन गांव पे लिखिए, ऐसा नहीं रहेगा। इस, इसका उम्मीद नहीं की जाती आप। आपका बेसिक पढ़ाई कितना बढ़िया था ना बचपन से। अगर बचपन से लेके मैंने एक बात आपको कहा कि बचपन से लेके अब तक का आपका अनुशासन बढ़िया है तो आप निबंध में बहुत अच्छा करने वाले हैं। बचपन से लेके अब तक अनुशासन बहुत खराब है तो थोड़ा कसरत करना पड़ेगा। बचपन में क्या नहीं था हम लोग स्कूल में, निबंध पढ़ना पड़ता था कि नहीं, रोज एगो चीज पर लेख लिखना पड़ता था। ये अलग बात है कि गाय एक चौपाया जानवर है, हमको याद करवाना पड़ता था, उसका एगो पूंछ होता है, दूगो कान होता है। ये ठीक वैसे ही था जैसे अंग्रेजी लोग पढ़ाते हैं, राम आम खाता है, राम आम खाता ही तो है, राम आम अब खाता है। राम अब क्यों खाता है? ये इंग्लिश पढ़ते पढ़ते कई लोग ग्रेजुएट हो गए, लेकिन एगो कॉमन बात आया, इंग्लिश किसी का ठीक नहीं हुआ। अब वो अभी चल जाए अंग्रेजी पढ़ने के लिए कहीं, तो फिर उनको कहाँ से शुरुआत करना पड़ेगा? राम आम। इसका मतलब है कि अपनी पढ़ाई के प्रोसेस पे क्या दो, ध्यान दो। तुम यार चल दिए यार, बैग उठाए चल दिए, कुछ भी एक्शन नहीं ले रहे हो, क्या करना है, नहीं सोचते ही नहीं हो भाई। आज हमने पूरे बदलाव पे चर्चा कर दिया तो बहुत लोग तैयारी शुरू कर देते हैं, क्या बदला नहीं बदला, लोग बाग से क्या होता है, क्या बदला है रे, अच्छा क्या बदला है रे, अच्छा तो निबंध पढ़ना है, आते निबंध ज्वाइन कर। सर जीएस पढ़ना है, कैसे जाते, एसएससी की तैयारी करनी है, अच्छा एसएससी की तैयारी करनी है, चार गो लूसेंट खरीदो, चार गो मैथ की किताब खरीदो, चार गो रीजनिंग की किताब खरीदो और तैयारी क्या कर दो, शुरू कर दो, चार गो मास्टर खोजो। यही था सोच, कोई प्रोसेस पे बात नहीं है। बस हर लड़का चल दिया, घर से आया है कि कोचिंग करेंगे, चार गो विषय पूछता है, चार गो विषय का अलग, हमारी तैयारी हो जाएगा। अरे यार दस हजार सेना लेके आया था बाबर, चालीस हजार सेना वाले इब्राहिम लोदी को हरा दिया था। तुम बीस घंटा पढ़ रहा है, कुछ नहीं हिलेगा ना कबरेगा, ठीक है। टेबल पे बैठ के स्मार्ट प्रोसेस में काम नहीं करोगे कुछ नहीं। टीचर उन्नीस, अगर मान लीजिए हम ही टीचर हैं, हम तुमको उन्नीस पढ़ा सकते हैं किसी विषय में, किसी विषय में बीस पढ़ा सकते हैं, लेकिन हमने उन्नीस पढ़ाया ना तो तुम अगर समर्पित है तो उसमें बीस काम करके आएगा। मैं अगर बीस पढ़ाया है ना यार, तो तुम अगर यार समर्पित नहीं है तो हम बीसों पढ़ा देंगे ना तो तुम उन्नीस भी नहीं कर पाएगा। निकालना तुमको था, तुम कह दिए कि सौरे निकलवाएंगे, और तुम जब निकालेगा तो हमें नहीं ना विद्यार्थी को हराएगा। मेरा एगो विद्यार्थी जीत गया, यानी समस्त विद्यार्थी को हरा दिया।
अजीब माहौल बना दिया है लोग। तुम रेस में हो, तुम दौड़ो ना भाई, हम तो सबको क्या कर रहे हैं, पुशअप कर रहे हैं। ये बात तो सबके लिए था। कौन इससे प्रेरणा लेगा, कौन स्टार्ट करेगा और कितने दिन तक ये प्रेरणा बनी रहेगी, कौन जानता है। दो चार दिन में विचलित हो जाएगा, नहीं होगा। एक्शन में आप कितने दिन तक रहेंगे, कब नर्वस होंगे, कब डिप्रेशन में जाएंगे, कब कौन सा कहीं मैसेज करेंगे रिप्लाई नहीं आएगा, वो टेंशन में जाएंगे। दस तरह की बात है। चले थे घर से पढ़ाई लिखाई का टेंशन लेके, पता नहीं शहर में आने के बाद कौ गो टेंशन हो गया। बाबूजी रोज कॉल करेंगे रात को, चाहे माँ, बढ़िया से पढ़ रहे हो? हाँ माँ बहुत बढ़िया। उस दिन पढ़ा नहीं होगा लेकिन कहेगा हाँ बहुत बढ़िया चल रहा है जिंदगी, कोनो टेंशन मत लेना बेटा, हम हैं ना, पैसा की कमी नहीं होने देंगे। बेटा को कोनो टेंशन नहीं है, बेटा के दोसर टेंशन हो गया है, है ना। बेटा के ई टेंशन हुआ है कि bpsc अब कैसे निकली, नहीं ई टेंशन हो गया है। तो कोई सम-, कोई समस्या लेके हम नहीं आए हैं सर, लेकिन पता नहीं आपका कौन, एक ही चीज हम जानते हैं, आपका प्राथमिक कार्य पढ़ना था, लेकिन पढ़ना आपका कब सेकेंडरी हो जाएगा और वो रिफ्लेक्सिव एक्शन में चला जाएगा, ये हम नहीं जानते सर। इतना जानते हैं कि आपकी स्टडी ही रिफ्लेक्सिव एक्शन में हो और प्राइमरी स्तर पे हो, बाकी सब सेकेंडरी है। लेकिन अगर सेकेंडरी प्राइमरी हो गया और वो रिफ्लेक्सिव एक्शन में आ गया, इसका मतलब आपने सेकेंडरी को प्राइमरी बनाकर आपने उसी पे प्रैक्टिस किया तो आप उसी में परफेक्ट होइएगा, ठीक है। क्योंकि प्रैक्टिस करने वाला व्यक्ति निपुण तो होता है, लेकिन उसी क्षेत्र में निपुण होगा जिस चीज का प्रैक्टिस करता है। हमारे पास जो भी विद्यार्थी आए हैं वो 5000 सेट बना के आए होंगे, लेकिन 200 प्रश्न लिख के नहीं आएंगे। वो जीवन में खाली सेट मारे हैं, पूछेंगे 200 प्रश्न लिखा है तो नहीं सर, 2000 सेट जरूर बनाए हैं। तो सेट मारने का प्रैक्टिस करके आया है, लिखने का तो प्रैक्टिस ही नहीं है। तो ये पंद्रह सौ, 1500 वर्ड्स का निबंध लिखना चैलेंजिंग होगा कि नहीं होगा, ये मजाक में नहीं लेना है। कुछ बेसिक बातें हैं जो हम लोग पढ़ाएंगे भी। अब बताइए, आर्थिक उत्कृष्टता के लिए वन सर्वश्रेष्ठ केस स्टडी है, यहां तक तो ठीक था। आर्थिक उत्कृष्टता के लिए वन सर्वश्रेष्ठ केस स्टडी है, ये जो केस स्टडी है ना, यहीं पे घबरा गया। अब दुनिया भर के केस स्टडी हजारों हुए होंगे, कम से कम निबंध में लिखने के लिए सातों को आठ को पता होना चाहिए ना। हम्म, बाकी तो वन पता ही है कि काहे खातिर इंपॉर्टेंट है। दूसरा है, कभी दुनिया के अनजाने विधायक हैं। लीजिए, कभी दुनिया के अनजाने विधायक हैं। हम तो कहते थे कि शिक्षक समाज का स्वाभाविक नेता है, अब तो हमको विधायक सब का, ने, का नेचर समझना पड़ेगा ना। शिक्षक का तो नेचर पता है हमको कि समाज को दिशा निर्देशित करता है, इस कारण ये लीडर है, इसको समाज में वोट से जीतने की आवश्यकता नहीं है, बच्चे प्यार से इसे अपने समाज का लीडर बना देते हैं। शिक्षक तो स्वाभाविक स्वाभाविक नेता है भाई सब, बाई नेचर है ना। भाइयों एंड बहनों, मैं समाज से भी हूँ, नाला नाली सब ठीक कर देता हूँ, हमको वोट दीजिए। मास्टर को ये कहने की आवश्यकता नहीं है। विधायक आपके समाज का निर्माण में पॉलिटिकल और फिजिकल अभिव्यक्ति देता है और कवि वैचारिक अभिव्यक्ति देता है। जब कालिदास ने मेघदूत लिखा तो उस समय दुनिया को पता नहीं था कि एक दिन विज्ञान ऐसा भी होगा कि क्लाउड कंप्यूटर लेके आएगा और लोग क्लास में बैठे बैठे मैसेज कर देंगे। मेघदूत के माध्यम से ही तुम्हारा मैसेज यहां से दिल्ली पहुंच जाता है मोबाइलवा से। एंड्रॉयड मोबाइल बिना क्लाउड कंप्यूटर टेक्निक के संभव नहीं था। और कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में मेघदूतम लिख दिए, बादल को पोस्टमैन बना दिए। आज वही विज्ञान में आ गया। नहीं तो कवि की संकल्पना विज्ञान, समाज, अर्थ हर जगह दिख सकता है। खाली कवि है, अरे दो लाइन लिखने में हालत खराब हो जाएगी। वो लिखा है तो कहाँ उस, जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि। जहां सूर्य की प्रकाश नहीं पहुंचती वहां कवि की कल्पना पहुंच जाती है। लोग एक एक हजार साल के बाद समझ में आता है। तुमको नहीं समझ में आया इसका मतलब ये नहीं कि खराब था, तुम अपना माइंड का स्तर बढ़ा लेते थोड़ा। तो अब लोग तुम्हारे ही माइंड के स्तर पे गिर गिर के बात नहीं करेंगे, है ना। तुम ग्रेजुएट हो, थोड़ा अपना स्तर बढ़ाओ भी, है ना। हमसे ये उम्मीद मत रखो कि सर तनी गिर के बतियाते तो जन ज्यादा बढ़िया था। तुम ही उठ जाते तो क्या दिक्कत था, तुम ही उठ जाते तो क्या दिक्कत था। शिक्षक को अपनी भाषा पे नियंत्रण रहना ही चाहिए, ये हम जानते हैं। तुमको अगर नहीं समझ में आता है तो तुम अपने स्तर को क्या करो, बढ़ा लो। इतना हम जानते हैं कि आप सभी इस क्लास में बैठे हुए हैं, आप सभी प्रतिष्ठित लोग हैं, ग्रेजुएट लोग हैं। ग्रेजुएट की हिंदी प्रतिष्ठा होती है। आपसे कोई पूछेगा भाई साहब किस सब्जेक्ट से प्रतिष्ठा किए हैं, तो किए हैं फिजिक्स से प्रतिष्ठा। अच्छा, फिजिक्स से प्रतिष्ठा किए हैं, मतलब कि उस विषय में आपने प्रतिष्ठा हासिल की है, तो उस विषय में आप अच्छा खासा जानते हैं। तो हम ही नहीं कह रहे हैं कि अच्छा खासा जानिए, लेकिन कम से कम यहां से भी तो स्तरवा क्या कीजिए, बढ़ा लीजिए सर। नहीं, सबको एक ही तराजू पे तौलने की गलती क्यों करते हैं?
सारे प्रश्न का नेचर देख लीजिए। इतिहास रोमांटिक आदमी पर वैज्ञानिक आदमी द्वारा जीती गई जीत की एक श्रृंखला है। खाली भाषणबाजी चाहिए, लेकिन ऑर्डर दे देना है केवल। आप इतना यूट्यूब पे कितना ज्ञान है, गूगल पे कितना ज्ञान है, लेकिन एक चीज नहीं है, ऑर्डर नहीं है। इस कारण तुमको इस क्लास में बैठ के या किसी इस तरह के क्लास में बैठ के तुमको पढ़ना पड़ता है। जानकारी हो सकता है बहुत मिल जाए, लेकिन ऑर्डर ना मिले। ऑर्डर ना मिलोगे तो ढीठ बन जाओगे। आदमी क्लास में गुरु के समीप ऑर्डर के लिए बैठता है, अनुशासन के लिए बैठता है, लेकिन तुम दूसरे रिफ्लेक्सिव मोड में चले गए हो। जब तक बूझोगे, है ना, गूगलों पे क्या टिप टैप करना है ना, बैठिए के आइडिया आएगा। ठीक है, प्रकृति में बहुत ज्ञान है, जन्म लेते देख के ज्ञानी नहीं हो गए, सब आंखें के सामने था। चार गो विकल्प रहता है एगो क्वेश्चन में, आ एगो सही होता है तब वो गलत करके चले जाते हो। आंखवा के सामने ही तो रहता है, पहचानो कौन सही है कौन गलत है। ऐसे करते रहो, कतनो पावर चढ़ा लोगे यहीं से पता चलेगा। नहीं, इसको मैंने कहा फर्टाइल करो, इतना फर्टाइल करो कि कोई भी बीज तनी खराबो हो तो उपज जाए। कोनो कोनो मिट्टी ऐसा होता है कि बढ़िया बीज भी डाल दो तो सूख जाए, और कोनो कोनो मिट्टी होता है तनी खराबो रहता है तो उग जाए। तो ध्यान देना भाई साहब। बंदरगाह में एक जहाज सुरक्षित है, लेकिन यह वह नहीं है जिसके लिए जहाज है। बूझने में लगेगा तुमको, है ना, चार दिन, ये पर तो तुम जइबे नहीं करोगे। ठीक है, हम ही नहीं बुझे, हम तो पहले ही बोल दिया है कि दुनिया का कोई शिक्षक तुमको निबंध नहीं पढ़ा सकता। हम ही नहीं, दुनिया का कोई शिक्षक, है ना। हम भ्रम में रखने वाले टीचर नहीं है, हम जादूगर नहीं है, हम शिक्षक हैं। तुम मेरे ऑडियंस नहीं हो, हम तुम्हें अपने विद्यार्थी मानते हैं। ठीक है, तुम ऑडियंस थोड़ी थप्पड़ी बजवा के यहाँ से तुमको भेजाएंगे। वो अलग बात है कि आदत में थप्पड़ी बजा दीजिएगा, <laughs> ये अलग चीज है, वो ठीक है, आप वो एक कॉम्प्लीमेंट दिए, वो सब ठीक है। जादूगर का काम है तुम्हें भ्रम में रखकर अपना जादू दिखाना, और टीचर का काम है तुम्हारे आंखों से भ्रम का पर्दा हटाना। ये फर्क है शिक्षक और जादूगर में। दूसरे खंड में एक होते में से सिलेक्ट करना ही पड़ेगा। अब कवि वाला चुने चाहिए वाला, तीन को तो चुन ही सकते हैं। समझ लीजिए कि इसके लिए क्या पढ़ने की जरूरत है, आप खुद अंदाजा लगाइए। थोड़ा सा हो सकता है BPSC का हो तो स्तर थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है ये, लेकिन यूपीएससी है। छत की मरम्मत का समय तब होता है जब सूरज चमक रहा हो। कि जो अंगूठा छाप हमारा जो लेबर सब होता है ना, वही बात के समझ जाएगा।
और हो सकता है कि तुमसे चार को बात बढ़िया बोल देगा, भले लिख पाए चाहे ना लिख पाए, वहां से भी सीख सकते हो। जीवन भर तुमने जो समाज को, प्रकृति को ऑब्जर्व किया है, निबंध उसी का टेस्ट है। नहीं, आप एक ही नदी में दो बार कदम नहीं रख सकते, एक ही नदी में दो बार डुबकी नहीं लगा सकते, बचपन से सुनते आए हो। केवल इसमें क्या देना है? ऑर्डर देना है। 300 नंबर की बात है सर। मुस्कान सभी अस्पष्टताओं के लिए चुना गया वाहन है। थोड़ा समझने में टाइम लग सकता है। अब आप ये देखिए, ए में से दो में से चार में से एक तो चुना ही जाएगा आपसे, सिर्फ इसलिए कि आपके पास एक विकल्प है, इसका मतलब यह नहीं है कि उनमें से किसी को भी सही होना है। सिर्फ इसलिए कि आपके पास एक विकल्प है, इसका मतलब यह नहीं है कि उनमें से किसी को भी सही होना है। आधा तो दिमागे से बाहर निकल जाएगा, लेकिन इतना तय है कि 8 में से 2 को लिखा जा सकता है अगर आपने पढ़ाई उत्तरोत्तर बढ़िया किया है तो। केवल निबंध के क्लास की आवश्यकता इसलिए है कि जब इस तरह के प्रश्न आए तो आप एक बेसिक ऑर्डर जाने कि प्रश्न को उस ऑर्डर में लिखने में किसी भी प्रश्न को घुमा, आप कोई भी सवाल पूछिए सर, हम लोग घुमा के जवाब दे देंगे, बेसिक सवाल जो भी है। एग्जाम्पल अद्भुत अद्भुत आएगा, कोई भी एग्जाम्पल कहीं भी सेट करके साबित कर दिया जाए, कर, कर दिया जाता है। फिट करना है वो ठीक वैसे ही है, ठीक है। जब किसी ठेकेदार को मकान दिखाते हैं, हो जाएगा, हाँ हो जाएगा, ऐसे नहीं ऐसे करके ऐसे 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 कर, कर दिया जाएगा, बस वैसे होता है सर, बस वैसे होता है। सूता भर होने से कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा, सब हो जाता है। बस सिर्फ ऑर्डर देना है, थोड़ा ऊपर नीचे चीजें होती है। केवल निबंध में ही नहीं, आपको अपनी पढ़ाई में भी ऑर्डर देना होगा। ऑर्डर का मतलब आप हर चीज को सिस्टमेटिक कीजिए। आज सोशल मीडिया दुनिया के लिए खराब चीज नहीं है, बहुत बढ़िया है, लेकिन 90% विद्यार्थियों का ऑर्डर ब्रेक कर दिया है। 4 घंटा अगर सोशल मीडिया पर कोई बर्बाद कर रहा होगा तो अपनी क्रिएटिविटी खो दिया, वो तो वैसे ही BPSC नहीं निकाल पाएगा, ये यहीं पे धरा जाएगा। कहाँ पे? निबंध में। ये कुछ अच्छा किया है, ये बहुत अच्छा किया है, यहाँ धरा जाएगा सर। पन हमको जहाँ तक लगता है, मेरा भविष्यवाणी ये है कि आपको इसी तरीके से प्रश्न पूछा जाएगा, थोड़ा सा मोड हो सकता है ऊपर नीचे हो, और आपको भी दो ही प्रश्न लिखने के लिए कहा जाएगा और वो 1500 वर्ड्स के होंगे, बस यही होगा। आपका 1200 या 1000 से 1200 वर्ड में यूपीएससी में पूछता है और बीपीएससी आपसे पूछेगा 1500 वर्ड्स में दो अखंड भी उसके पास ए और बी होगा। तो ये आपका निबंध का बदलाव। तो निबंध का क्लास शुरू होगा मकर संक्रांति के बाद, बता देंगे कब से चालू होगा और उसका टाइमिंग होगा या तो तीन से साढ़े चार या फिर दो से साढ़े तीन। एक घंटा किसी भी बैच में हम स्पेस रखते हैं कि कभी बीच में एक घंटा ऊपर नीचे किया जा सकता है, लेकिन मकर संक्रांति के बाद निबंध का पेपर शुरू हो। कोई जरूरी नहीं है कि अब शुरू किए हैं तो सर ज्वाइन, अरे हमेशा बैच चलेगा वो, तुमको जब टाइम का सुविधा लगे तब ज्वाइन करना है कि नहीं, क्योंकि अब तो वो मोड में आ गया है ना, तो एक रेगुलर क्लास उस पर हमेशा क्या रहेगा, देना ही पड़ेगा। हमारे दस साल से पीटी मेंस का क्लास लगातार राजू सर के यहाँ चला है और मेढक की तरह टटराने वाला क्लास नहीं चला, रेगुलर, कोई फर्क नहीं पड़ता है कब बीपीएससी का मेंस का एग्जाम है कब यूपीएससी, वो क्लास अपने आप से चलता रहता है, वो सिस्टम में है। आप देर करते वो अलग बात है, लेकिन हमारे यहाँ सारा क्लास सिस्टम से चलता है। और बैच चार बेसिक का बैच, दो मेंस का, तीन मेंस का, ऑप्शनल पेपर, जीएस सब चलता है सर सिस्टम से। सुबह सात बजे से लेकर शाम तीन चार बजे तक लगातार बिजी रहते हैं। जिस दिन एक्स्ट्रा क्लास हो उस दिन पाँच बजे तक बिजी है, रात को एक घंटा आपका प्रीवियस ईयर भी चलता है। अब रही बात तीसरा क्या था निबंध के बाद जी, अब तो कुछ था ही नहीं, पीटी का था तो निगेटिव मार्किंग हो गया है। बेसिक क्लास तो हो गया ना अपना मेंस का, सर जो बदलाव था उस पर कोई दिक्कत है, कोई सवाल ववाल है क्या, किसी का प्रश्न हो तो? बदलाव, मेन बदलाव पर तो बात होगा, निगेटिव मार्किंग के लिए क्या बात करें तो आप चीज परिचित है, वन फोर्थ से और एक जम्मू में होता है वन फोर्थ, खाली यूपीएससी का एग्जाम छोड़ के वहाँ वन थर्ड है। अच्छा ये बताइए किसी को कोई सवाल इस विषय पे यहाँ से? उसका कोई निगेटिव रहेगा कि पॉजिटिव रहेगा उस पर कोई उन्होंने एक्शन नहीं लिया है। अब तक सौ में चालीस सही करना है, क्वालिफाइंग एग्जाम को निगेटिव नहीं करना चाहिए। अगर वो क्वालिफाइंग नेचर का बनाया गया है तो उसे निगेटिव नहीं करना चाहिए, हम यही जानते हैं। और कोई सवाल? कोई सवाल नहीं है ना? चलिए ठीक है। बेसिक बैच में एक बदलाव हुआ है हमारे क्लास में, सात से आठ, आठ से नौ, नौ से दस क्लास चलता है। दस से ग्यारह तीन जनवरी से एनसीईआरटी की क्लास चलाई जाएगी, जिसमें जो हम आपको कहते हैं कि एनसीईआरटी आप पढ़िए, पढ़ के निकल जाते हैं लेकिन पढ़ नहीं पाते हैं। तो हमने सोचा कि हम अपने क्लास में बैठा के कम से कम पढ़ाएं, हमको तो पता है कि यहाँ से निकलेगा तो सोशल मीडिया का दुनिया होगा, मोबाइल की दुनिया होगा, तो कम से कम हम तो अपने तीन चार घंटा बैठा के उसको अपना काम तो करके यहाँ से भेज दें। कतनो भटकेगा, डाइवर्ट होगा तो ये तो बेसिकवा कमावा क्या रहेगा, हमारे साथ बैठ के कंप्लीट कर लेगा। तीन जनवरी से एनसीईआरटी बैच शुरू होगा, जो छठा से दसवां क्लास तक की जिम्मेदारी होगी। इलेवन ट्वेल्थ में नहीं घुसेंगे, ठीक है। लेकिन इलेवन ट्वेल्थ में हम आपको टॉपिक जरूर सेलेक्ट करके बता देंगे, लेकिन सिक्स से लेकर टेंथ तक की किताब हम आपको बताएंगे कि एनसीईआरटी कैसे पढ़ना है, ठीक है। बाकी पहले भी था, पहले आपकी जिम्मेदारी होती थी, लेकिन अब आपकी जिम्मेदारी के साथ साथ मेरी जिम्मेदारी भी होगी। वो हमेशा चार घंटा बेसिक के लिए चलता रहा है बैच, वो हमेशा वो चार घंटा रहेगा। मेंस के लिए हमेशा तीन घंटा रहता है, वो रहेगा, लेकिन अब वो एक डेढ़ घंटा क्या होगा, निबंध के लिए होगा। वो विद्यार्थी के अपनी सहूलियत पर डिपेंड करता है कि उसे कब उसे ज्वाइन करना चाहिए, चाहे नहीं करना चाहिए। इतनी बातें, किसी को कोई सवाल हो तो पूछ सकते हैं। तो आज के क्लास सेमिनार था कि क्या बदला। हम उम्मीद करते हैं कि आज RSD CONCEPT में आकर इस सेमिनार क्लास में कुछ आपको सीखने को मिला होगा और BPSC के मोड समझ में आए होंगे और आपको तैयारी में क्या अप्रोच रखना चाहिए ये निश्चित रूप से आपको समझ में आया होगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।